नमस्कार साथियों, NewsClick के Daily Round-up में हम आपका स्वागत करते हैं। सबसे पहले आज की प्रमुख खबरें। बीते 24 घंटों में कोरोना के 14,000 से अधिक मामले दर्ज। कानपुर सरकारी शेल्टर होम में सात गर्भवती बालिकाओं का मामला क्यों तुल पकड़ रहा है? भारत और चीन के रिश्तों में मौजूद दरारें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की पहली खबर से। कोरोना के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। हर दिन कोरोना के मामले में होने वाला इजाफा तेरह हजार को पार कर चुका है और कुल मामले चार लाख से पार चले गए हैं। अब यह संख्याएं सबके लिए संख्याएं ही बनकर रह गई हैं। हमें इसकी आदत लग गई है, लेकिन असलियत बिल्कुल अलग है। असलियत यह है कि जिन मरीजों की मौत हो रही है उनके घरों पर पहाड़ टूट रहा है। जो संक्रमण के दौर से गुजर रहे हैं उनकी परेशानी को समझना अब भी बहुत ज़रूरी है। इसलिए मास्क लगाइए, फील्ड मास्क पहनकर बाहर निकलिए, हाथ धोते रहिए, घर की खिड़कियों को खुला रखिए, सोशल डिस्टेंसिंग अपनाते रहिए। इन जरूरी आदतों के प्रति लापरवाही बरतने से दूर रहिए। सावधानी भरी जिंदगी जीना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं कोरोना के अपडेट पर। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक बीते 24 घंटों में कोरोना के 14,821 नए मामले दर्ज किए गए हैं। 445 मरीजों की मौत हो चुकी है और 9,440 मरीजों को ठीक किया जा चुका है। देश भर में कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों की कुल संख्या चार लाख पच्चीस हजार दो सौ बयासी हो गई है और अभी तक कुल तेरह हजार छः सौ निन्यानवे मरीजों की मौत हो चुकी है। इसमें से पचपन दशमलव सात सात फीसदी यानी दो लाख सैंतीस हजार एक सौ छियानवे मरीजों को ठीक किया जा चुका है। अभी तक कुल तेरह हजार छः सौ निन्यानवे मरीजों की मौत हो चुकी है। देश में कुल सक्रिय मामलों की संख्या बढ़कर एक लाख चौहत्तर हजार तीन सौ सत्तासी हो गई है। यानी कहने का मतलब ये है कि जो अस्पतालों में इलाज करा रहे हैं कोरोना से संक्रमित मरीज, यह उनकी संख्या है जिन्हें एक्टिव केसेस भी कहते हैं। Indian Council of Medical Research द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक अभी तक कुल उनहत्तर लाख पचास हजार चार सौ तिरानवे सैंपल की जांच की जा चुकी है, जिनमें से एक लाख तैंतालीस हजार दो सौ सड़सठ सैंपल की जांच बीते 24 घंटे में हुई है। अब चलते हैं आज की सबसे बड़ी खबर पर। कानपुर शहर का स्वरूप नगर गर्ल्स शेल्टर होम एकाएक 21 जून को सुर्खियों में आ गया।
इसकी वजह एक साथ बड़ी संख्या में कोरोना मामलों की पुष्टि तो थी ही, इसके अलावा उन संक्रमितों में से कुछ के गर्भवती होने की खबर भी थी। मीडिया में जैसे ही यह खबर ब्रेक हुई, हंगामा मच गया। कोरोना पॉजिटिव से बड़ा मामला लड़कियों के गर्भवती होने का बन गया। जानकारी के मुताबिक इस बालिका संरक्षण गृह में, यानी कि गर्ल्स शेल्टर होम में, एक लड़की को बुखार आने के बाद 12 जून को पहली बार कोरोना की जांच की गई, जिसमें पांच में से चार लड़कियों की रिपोर्ट निगेटिव आई, जबकि एक कोरोना पॉजिटिव निकली। इसके बाद यहां रह रही अन्य संतानवे लड़कियों के सैंपल भी लिए गए थे, जिनमें से अब संतावन की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इस संरक्षण गृह में लगभग 170 बालिकाएं इस समय मौजूद हैं, जिसमें से उनहत्तर पॉक्सो मामलों से संबंधित पीड़िताएं हैं जो नाबालिग हैं। पॉक्सो मामलों से ही संबंधित सात लड़कियों के गर्भवती होने की बात सामने आई है। सूबे के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने इस मामले पर जिलाधिकारी से बात की है, तो वहीं राज्य महिला आयोग ने भी इस संबंध में संज्ञान लेते हुए जिलाधिकारी से रिपोर्ट तलब की है। मामले के तुल पकड़ने के बाद रविवार 21 जून को ही देर शाम कानपुर मंडल के आयुक्त यानी कि कानपुर मंडल के कमिश्नर डॉक्टर सुधीर बोबड़े और कानपुर नगर के जिलाधिकारी डॉक्टर ब्रह्मादेवराम तिवारी ने इस मामले में यह स्पष्टीकरण दिया कि लड़कियां यहां आने के पहले ही गर्भवती थीं। इस पूरे मामले में अपना पक्ष रखते हुए उत्तर प्रदेश महिला आयोग की उपाध्यक्ष सुषमा सिंह ने न्यूज़ क्लिक से बातचीत में कहा, स्वरूप नगर बालिका गृह में जितनी भी गर्भवती बालिकाएं हैं, ये पॉक्सो मामले से संबंधित बाल कल्याण समिति के आदेशानुसार आगरा, कन्नौज, फिरोजाबाद, एटा, कानपुर नगर से आई हैं। लड़कियां शेल्टर होम में आने से पहले ही गर्भवती थीं। ये जहां से भी आई हैं वहां अभियुक्तों के खिलाफ केस भी दर्ज होंगे। ऐसे किसी भी मामले में पूरे रिकॉर्ड के बाद ही उन्हें किसी भी बाल गृह में रखा जाता है। जल्द ही उनके रिकॉर्ड संबंधी सभी कागजातों को हासिल कर लिया गया है, जिसके बाद सभी को सही और सटीक जानकारी दी जा सकेगी। फिर अपने आप दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। सुषमा सिंह ने आगे बताया कि राज्य के सभी सरकारी बाल गृहों में समय-समय पर जांच की जाती है, इसलिए किसी तरह की गलत अटकलें लगाना या भ्रामक खबरें फैलाना ठीक नहीं है। प्रदेश के तमाम जिलों से संचालित महिला और बालिका गृहों में ज़्यादातर वो लड़कियां रखी जाती हैं जो किसी न किसी मामले में कानूनी तौर पर संलग्न होती हैं। उनका कोर्ट में केस चल रहा होता है। बलात्कार पीड़ित, मानव तस्करी में छुड़ाई गई लड़कियां या किसी अन्य मामलों के तहत उन्हें सजा या राहत के तौर पर यहां रखा जाता है। ऐसे मामलों में सेंटर के पास सभी रिकॉर्ड होते हैं।
लेकिन ये सब कॉन्फिडेंशियल होते हैं, यानी कि इसे किसी को बताया नहीं जा सकता है। इससे पहले बिहार के मुजफ्फरनगर शेल्टर होम का भयानक सच सबके सामने आया था, जिससे पूरा देश हिल गया था। इसके बाद उत्तर प्रदेश में देवरिया, आगरा समेत कई शेल्टर होम, बालिका संरक्षण गृह में संचालन की गड़बड़ी, अनियमितता और यौन शोषण की खबरें भी आ चुकी हैं, जिसे लेकर लोगों में पहले ही डर और गुस्से का माहौल बना हुआ है। बाल गृहों से लगातार आ रही गड़बड़ियों के सवाल पर सुषमा सिंह कहती हैं कि प्रदेश में संचालित सभी बाल गृह सरकारी नहीं हैं, कई गैर सरकारी संगठनों द्वारा भी संचालित होते हैं। ऐसे में सभी का निरीक्षण संभव नहीं है। जहां से हमें कोई भी शिकायत मिलती है, हम उस पर तुरंत कार्रवाई करते हैं। बालिका गृहों में पहले से ही जगह की अपेक्षा अधिक लड़कियां रह रही हैं। हम उनके रहने के बेहतर इंतजामों में रात दिन लगे हुए हैं। आयोग बच्चियों की बेहतर देखरेख के लिए प्रतिबद्ध है। हम समय-समय पर बाल गृहों का दौरा भी करते हैं। सभी खामियों को दूर करने की हमारी कोशिश लगातार जारी रहती है। गौरतलब है कि ये किसी से छुपा नहीं है कि उत्तर प्रदेश में अनाथालयों, बाल गृहों की हालत बहुत ही खस्ताहाली में है। 2018 में जारी महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की रिपोर्ट के आंकड़ों के मुताबिक उत्तर प्रदेश में केवल 34.7% ही बाल देखभाल संस्थान जेजे एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर्ड हैं, यानी कि जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर्ड हैं। वहीं मात्र उनतालीस दशमलव चार एक प्रतिशत बाल गृहों में ही बच्चों के दाखिले के विवरण की जानकारी मौजूद है। बच्चों के अधिकारों की रक्षा के क्षेत्र में कार्यरत संस्था क्राई के प्रमोद ने न्यूज़ क्लिक को बताया कि हमारा मुख्य उद्देश्य सरकार के समक्ष ऐसे अनाथालयों, बाल गृहों को उजागर करना है जो जेजे एक्ट के तहत रजिस्टर्ड नहीं हैं और निश्चित ही उत्तर प्रदेश के आंकड़े निराशा करने वाले हैं। एक आकलन के मुताबिक उत्तर प्रदेश में राज्य सरकार के माध्यम से प्रदेश भर में अंठावन राजकीय संरक्षण गृह संचालित हैं, जबकि निजी संस्थाओं के जरिए 175 संरक्षण गृह चल रहे हैं। इनमें से कुछ संरक्षण गृह यानी कि शेल्टर होम बंद भी हो चुके हैं, तो वहीं कहीं बाल गृह ऐसे भी हैं जो जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2015 के अंतर्गत पंजीकृत रजिस्टर्ड नहीं हैं। शेल्टर होम में हो रही अमानवीय घटनाओं की तरफ ध्यान देना जरूरी है। इस पूरे रिपोर्ट को लिखा है न्यूज़ क्लिक की सहयोगी सोनिया यादव ने। अब चलते हैं अगली खबर पर जो भारत चीन से संबंधित है और ये पूरा विश्लेषण किया है अंतर्राष्ट्रीय मामलों के जानकार एम के भद्र कुमार ने। एम के भद्र कुमार लिखते हैं कि भारतीय विश्लेषक भारत चीन के बीच जारी तनाव और सैन्यकरण की तुलना 2017 के डोकलाम विवाद से कर रहे हैं।
यह सब एक बार फिर विवादित क्षेत्र में सड़क बनाने के चलते हो रहा है, यानी कि डिस्प्यूटेड एरिया में सड़क बनाया जा रहा है। डोकलाम में भारत को डर था कि चीन द्वारा वहां सड़क बनाने से उसे उन ऊंचाइयों तक पहुंच मिल जाएगी जहां से वो हमारे सिलीगुड़ी कॉरिडोर को नुकसान पहुंचा सकेगा, जो भारत को अपने पूर्वोत्तर के हिस्से से जोड़ता है। डोकलाम भूटान का एक इलाका है जो भारत, नेपाल और तिब्बत के बॉर्डर पर स्थित है। Ladhakh में भारतीय विश्लेषकों का मानना है कि चीनी सेना ने खुद को ऐसी स्थिति में पहुंचा लिया है जहां वो भारत द्वारा बनाई जा रही सड़कों को चुनौती दे सकता है। भारत द्वारा बनाई जा रही यह सड़कें शिनजियांग को तिब्बत से जोड़ने वाली हाईवे एन एच दो सौ उन्नीस और Aksai Chin को खतरा बना सकती हैं। दिलचस्प है कि चीन ने तब हमारा विरोध नहीं किया था जब उन्नीस सौ बासठ के बाद 2008 में हमने दौलत बेग ओल्डी एयरबेस खोला था। ना ही तब किया था जब भारत ने इस एयरबेस को इतनी तेजी से विकसित किया कि 2013 में वहां हमने लॉकहीड मार्टिन का सी एक सौ थर्टी जे ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट उतार दिया। चीन ने तब भी विरोध नहीं जताया जब 255 किलोमीटर लंबी दारबुक सियोक दौलत बेग ओल्डी रोड को बनाया गया, जो हर मौसम में चलती है। ध्यान रहे कि इस रोड के जरिए सेना को जो रसद दो दिन में पहुंचती थी वह महज छह घंटे में पहुंचने लगी है। यह खेल बदलने वाला कदम था, लेकिन Ladhakh में जारी उठापटक के बीच हम यह सब बातें भूल गए। इसलिए जब हम अपना विश्लेषण करते हैं तो कुछ बुनियादी सवाल खड़े होते हैं। जब चीन को दौलत बेग ओल्डी मिलिट्री बेस को खोलने से कोई दिक्कत नहीं हुई, जो Aksai Chin के एलएसी से उत्तर पश्चिम में महज 9 किलोमीटर और काराकोरम दर्रे से सिर्फ 10 किलोमीटर दूर है, तो तिब्बत को शिनजियांग से जोड़ता है, तो उसे अब क्यों दिक्कत हो रही है? दरअसल अब चीन इस इलाके में बढ़ते भारतीय इंफ्रास्ट्रक्चर को नजरअंदाज नहीं कर सकता है। इस इलाके को वहां सब सेक्टर नॉर्थ कहा जाता है। यह सियाचिन ग्लेशियर के पूरब में पड़ता है और एकमात्र इलाका है जहां भारत से Aksai Chin में प्रवेश मिलता है। साफ है कि चीन नहीं चाहता कि सब सेक्टर नॉर्थ में कोई चुनौती देने वाला सैन्य ढांचा यानी कि मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा हो। लेकिन हमने दारबुक सियोक दौलत बेग ओल्डी रोड की उप सड़कें भी बनाना शुरू कर दी हैं, जो उत्तर की ओर बनाई गईं, जिनसे हम चीनी रक्षा तंत्र के निकट तक पहुंच बना सकते हैं। इन सड़कों को फिंगर्स कहा गया। सिंधु घाटी से सब सेक्टर नॉर्थ उत्तर तक चीन का रणनीतिक तौर पर बेहद अहम एन एच दो गुजरता है, जो शिनजियांग को तिब्बत से जोड़ता है। यहां नागरी में चीन की एक एयरफील्ड मौजूद है। नागरी डेमचोक से सिर्फ 50 किलोमीटर दूर है और यहां हमारे पास भौगोलिक स्थितियों का फायदा है। नागरी को चुमार से भी खतरे में डाला जा सकता है। ऐतिहासिक तौर पर उन्नीस सौ बासठ के युद्ध से पहले चीन ने सोचा था कि तिब्बत शिनजियांग हाईवे को बचाने के लिए जरूरी जमीन उसने सुरक्षित कर ली है। यहां तक कि उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में भी चीन ने एक तरफा युद्ध विराम घोषित कर दिया था और जितनी अतिरिक्त जमीन पर कब्जा किया था उसे छोड़ दिया। यहां तक कि चीन ने रणनीतिक तौर पर अहम उन इलाकों को भी छोड़ दिया जहां से हमें Aksai Chin और एन एच दो सौ उन्नीस तक पहुंच मिल सकती है। लेकिन आज यह जगहें हॉटस्पॉट बन चुकी हैं। इतना कहना ठीक ही होगा कि चीन का सोचना है कि भारत इन खाली जगहों पर दोबारा कब्जा कर रहा है और यहां वैसा सैन्य निर्माण कर रहा है जिसमें एन एच दो सौ उन्नीस को खतरा पैदा हो सकता है। चीन भारतीय गतिविधियों को बहुत ही शंका की नजर से देखने लगा है। कहीं ना कहीं चीन का मानना है कि भारत लंबे वक्त में उस स्थिति को दोबारा स्थापित करना चाहता है जो 1950 के पहले थी। इसके लिए Aksai Chin और दूसरे इलाके को वापस हासिल करना होगा जिन्हें चीन ने उन्नीस सौ बासठ की जंग में जीत लिया था। भारतीय सेना के उत्तरी कमांड के कमांडर रहे पूर्व लेफ्टिनेंट जनरल एच एस पनाग ने हाल ही में लिखा, मैं जितना भी चीन के वृहद राजनीतिक लक्ष्य का अनुमान लगाने की कोशिश करूं, पर उसका सीधा राजनीतिक लक्ष्य है कि एलएसी के आसपास यथास्थिति यानी कि स्टेटस को को अपनी शर्तों पर बरकरार रखा जाए, ताकि Aksai Chin और एन एच टू हंड्रेड नाइनटीन को कैसी भी स्थिति में सुरक्षित रखा जा सके। आखिर दोनों देशों का आपसी विश्वास कैसे टूटा? इसकी जड़ें यूपीए के शासनकाल में शुरू होती हैं। रणनीतिक तौर पर पूर्वी Ladhakh में भारत की फॉरवर्ड पॉलिसी यूपीए के दौरान में शुरू हो गई थी। यह विदेश नीति के सैन्यकरण पर आधारित थी, जो 2010 से 2014 के बीच में और तेज हो गई। यह 2008 के बाद का वह दौर था जब भारत और अमेरिका के संबंधों में एक ऐतिहासिक बदलाव आ रहा था और भारतीय रणनीतिक गणित में अमेरिका की पारस्परिकता की डॉक्ट्रिन घर करने लगी थी।
आसान शब्दों में कहा जाए तो भारत अमेरिका की तरफ झुकना शुरू कर दिया था। उस प्रक्रिया ने किसी तरह भारत को अमेरिका के पाले में बांध दिया। भारत की नौकरशाही के कुछ लोगों ने ऐसा करने में तब सहयोग दिया होगा जब मनमोहन सिंह के नेतृत्व में यूपीए कमजोर हो रहा था। घरेलू राजनीति एक उथल-पुथल के दौर में पहुंच चुकी थी, जो कांग्रेस का बीमारूपन उजागर कर रही थी। जैसे भी भारत की विदेश नीति अमेरिकी गठबंधन के साथ सहयोग करने लगी। धीरे-धीरे चीन से दृढ़ता के साथ पेश आने का विश्वास बना और इस विश्वास के तहत माना गया कि चीन सिर्फ इसी भाषा से डरेगा। अब चीन और अमेरिका का तनाव भी बढ़ रहा है। देश में उग्र राष्ट्रवाद की लहर जारी है। भारतीय जनता को भी विश्वास हो चला है कि भारतीय सेना आज चीन के बराबर ताकतवर है। हिमालय की ठंडी वादियों में भारत चीन की सेना को लहूलुहान कर सकता है, लेकिन ऐसे विश्वास केवल धोखा देते हैं। चीन एक महाशक्ति है। हाल के दशकों में भारत की सेना मजबूत हुई है, लेकिन तथ्य यह है कि इस दौरान चीन ने ऐसी तकनीकों से खुद की सेना का आधुनिकीकरण यानी कि मॉडर्नाइजेशन किया है जो भारत की पहुंच से बहुत दूर है। भारत में अवास्तविक सोच काफी प्रबल है, यानी कि भारत रियलिटी से काफी दूर है। यह उस वर्ग में भी है जिसे बेहतर जानकारी है। यह सोच डोकलाम के बाद और ताकतवर हो गई है, जिसे सत्ता ने अपनी जीत के तौर पर दिखाया। लेकिन विश्लेषकों का मानना है कि उस प्रकरण में भारत सरकार को सिर्फ मुंह छुपाने लायक जगह मिली थी। इस बीच बहुत सारे उकसावे वाले काम भी किए गए। तिब्बत की निर्वासित सरकार को भारत में जगह देना, पीओके यानी कि पाक ऑक्युपाइड कश्मीर और गिलगित बाल्टिस्तान पर एग्रेसिव दावे, वन चाइना पॉलिसी के उल्लंघन का जिक्र, वुहान वायरस के नाम पर अमेरिका का राग अल्पाना, 60 बिलियन डॉलर वाले चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को चुनौती देना और चीन के रोकथाम के लिए अमेरिका की अगुवाई के क्वाड यानी कि क्यू यू ए डी, जिसमें भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया गठबंधन में शामिल होने जैसे कदम चीन को उकसाने जैसी घटनाएं घटनाएं हैं। भले यह मामूली बातें रही हों, पर इनकी वजह से भारत और चीन के बीच माहौल जहरीला हो गया और आपसी संदेह पैदा हो गया। लेकिन जब अगस्त में भारत ने जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 को हटाया, जिसमें Aksai Chin पर दावा किया गया, तब हमने रेखा पार कर दी।
नक्शे पर Aksai Chin पर किए गए इस दावे को चीन के नज़रिए में रणनीतिक मंशा वाला माना गया होगा, जिसमें तिब्बत की शिनजियांग से जुड़ाव को खत्म करना शामिल था। चीन ने ना तो इससे ज़्यादा कुछ माना होगा और ना इससे कम, बल्कि जब यह सारी घटनाएं हो रही थी तब रणनीतिक संचार पूरी तरह बंद था। यह पिछले अक्टूबर से ही बंद था। भारतीय नीतियों भारतीय नीतियों में आए इन बड़े बदलावों से स्वाभाविक तौर पर चीन ने एलएसी पर रोड बनाने और दारबुक सियोक दौलत बेग ओल्डी रोड से Aksai Chin और दूसरे इलाकों तक फीडर रोड बनाने के कदमों के नए मायनों में देखना शुरू कर दिया। आपसी अविश्वास के घने बादल छा गए, जिनका हाल के वक्त में छटना बहुत मुश्किल लग रहा है। जब तक हम चीन की मंशा को ठीक तरीके से नहीं समझते, उनके साथ बातचीत का कोई मतलब नहीं होगा। क्या चीन अपने क्षेत्रफल का विस्तार चाह रहा है? अगर ऐसा है तो फिर बातचीत की कोई जगह नहीं बचती। लेकिन चीन बार बार कह रहा है कि वह भारत के साथ जंग नहीं चाहता है, न ही भारत चीन के साथ जंग चाहता है। क्या ऐसा है कि चीन की कम्युनिस्ट पार्टी कोरोना वायरस के चलते इतनी कमजोर हो गई है कि उसे अपनी ताकत दिखाने के लिए भारत से टकराव करना पड़ रहा है? यह सवाल कितना भी बेतुका नजर आए, लेकिन इसे पूछना बेहद जरूरी है। या फिर चीन जानबूझकर भारत को नीचा दिखाना चाहता है? अगर चीन की ऐसी मंशा होती तो उसके पास सैन्य तरीकों को छोड़कर दूसरे हथियार भी मौजूद हैं। क्यों चीन हिमालय में एक खूनी खेल खेलता? क्या चीन पाकिस्तान के साथ दो मोर्चों पर भारत के खिलाफ जंग छेड़ने की साजिश रच रहा है? इतना साफ है कि इस दिशा में भी किसी तरह के अनुभवजन्य साक्ष्य मौजूद नहीं है। आखिर चीन का गणित क्या हो सकता है? आश्चर्यजनक तौर पर भारत में शायद ही यह सोचने की कोई इच्छा है कि चीन को भी दीर्घकालीन में हमसे सुरक्षात्मक चिंताएं हो सकती हैं। यहाँ कुछ भी ईमानदारी से मूल्यांकित करना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि घटनाएं सरकार द्वारा अनुच्छेद 370 को हटाने से जुड़ी हैं, जो जाहिर है कि वापस नहीं लिया जा सकता, क्योंकि यह सत्ताधारी दल की विचारधारा से जुड़ा है। ऊपर से हमारी विदेश नीति अमेरिका के आसपास बुनी हुई है, लेकिन उसके बारे में हमारे सम्माननीय लोग बात भी नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि हाल में भारत चीन के मामले पर ट्रंप ने मध्यस्थता की बात की थी। साफ है वो तटस्थता का इशारा कर रहे थे और मौजूदा विवाद में पड़ना नहीं चाहते थे। और यही सब कारण है जिनकी वजह से भारत और चीन में दरारें पड़ी। अब चलते हैं अंतिम खबर की अंतिम खबर की तरफ। भारत चीन तनाव के बीच भारत में बॉयकॉट चाइना की भी लहर चल पड़ी। इस पर अपनी राय रख रहे हैं व्यंग्यकार Sanjay Rajaoura. देखिए उनके वीडियो का यह अंश।
चाइना से बदला लेने के लिए भाई साहब ने अपना जो टीवी है उसको छत से नीचे फेंका और लोगों ने टीवी से बदला नहीं लिया, उसे सिर्फ बॉयकॉट नहीं किया, उसको कूटा है, रख रख के मारा है ढंग ढंग से। इसको कहते हैं जज्बा, इसको कहते हैं देशभक्ति। लेकिन थोड़ी सी गलती होगी, जिस टीवी को आप इतनी बेरहमी से कूट रहे हैं उसके पैसे ऑलरेडी चाइना के पास जा चुके हैं। ये जो आप एक्चुअली तोड़ फोड़ कर रहे हो ना, ये आप अपनी जेब से खरीदे हुए टीवी को कर रहे हो और अपने पैसे का नुकसान पहुंचा रहे हो। मैं हमेशा बोलता हूं कि जज्बा आपका अच्छा था, जज्बा आपका बेहद अच्छा था, देश के लिए बनता है, लेकिन सरकारी लेवल पे हो तो ज्यादा बेहतर है। आपके लेवल पे आप खुद ना जिस टहनी पे बैठे हो उसी को काट रहे हो। मैं हमेशा बोलता हूं देशभक्ति ना दिमाग से करो, नहीं तो जेब कट जाती है।
मेरी सूचना ये है कि जो चाइनीज होटल्स है, चाइनीज रेस्टोरेंट है, ऐसे रेस्टोरेंट पर पाबंदी लगानी चाहिए।
यूनियन मिनिस्टर रामदास अथावले भी इस देशभक्ति की रेस में शामिल हो गए और अपना जज्बा प्रूव करने में लग गए हैं और ये बताने लग गए कितने प्रोवोक्ड हैं वो चाइनीज अग्रेशन से। और उन्होंने बोला है कि जितने भी रेस्टोरेंट जो चाइनीज फूड खिलाते हैं उन सबको बॉयकॉट करो। पहली बात तो रामदास जी, जो चाइनीज फूड जो रेस्टोरेंट खिलाते हैं वो मतलब हमारे ही रेस्टोरेंट है, उसमें हमारे ही बंदे बना रहे हैं, हमारे ही एम्प्लॉयज हैं। और आप पता नहीं उन रेस्टोरेंट में गए हो या नहीं गए हो, लेकिन उन रेस्टोरेंट में जो खाना मिलता है वो हार्डली चाइनीज है, वो चाइना में भी नहीं मिलता वो खाना, वो इंडियन कंकॉक्शन है, इंडिया की क्रिएटिविटी है। रेयरली कभी कहीं भी कोई ऑथेंटिक चाइनीज आपको खाने को मिल जाता होगा, लेकिन उनका बॉयकॉट करने को आपने बोल दिया है क्योंकि हमारे यहाँ एक सीजन और जुड़ गया है बॉयकॉट सीजन, उसका कोई ना कोई बहाना हो जाता है, इस बार इसको बॉयकॉट करेंगे। अगर ऐसा कोई खाना है जो चाइना में बहुत ज़्यादा खाया जाता है और उसको बॉयकॉट करना है तो वो राइस है। ओ शिट, अब आप राइस को ना बॉयकॉट कर देना यार।